Hello everyone, welcome back to Shivi Studyship. ये हमारा चैप्टर 8, जिसका आज हमारा पार्ट फोर्थ होने वाला है। चैप्टर 8 है हमारा government and economic and social life under the Delhi Sultanate. और ऑलरेडी इसमें काफ़ी सारे जो टॉपिक्स हैं वो हम कवर कर चुके हैं पार्ट वाइज। ये आज हमारा पार्ट फोर्थ होने वाला है। आप चाहे तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पर आपको सभी नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिल जाएंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि हम Medieval Indian History पढ़ रहे हैं Satish Chandra जी की, तो ये उसी का चैप्टर 8 होने वाला है। ठीक है, तो चलिए अपने आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हमने द सुल्तान ये टॉपिक हमारा कवर हो गया था। उसके बाद हमने इसमें पढ़ा था सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, अगर आपको ये सारे लेक्चर देखने हैं तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप मेरे सभी लेक्चर्स को देख सकते हैं। उसके बाद हमने पार्ट थर्ड जो हमारा था उसमें हमने कवर कर लिया था यहाँ से ये लोकल एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, आज हम कवर करने वाले हैं इसके जो बाद वाला टॉपिक है। ओके, तो आज का हमारा टॉपिक है the Sultan and the Nobles. ठीक है, आज हम जानेंगे सुल्तान के बारे में और उनके Nobles के बारे में कि उनकी जो लाइफस्टाइल था वो कैसा था। जैसे कि हम सबको पता है जो सुल्तान थे और जो उनके चीफ Nobles थे उनका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग था वो बहुत ही अच्छा था। इतना अच्छा था कि उस टाइम पे जो वर्ल्ड में दूसरी जो और, अ, शासन वगैरह जो लोग करते थे, ठीक है, और दूसरे जो वहाँ पर किंगडम वगैरह थे, वहाँ उनके कंपैरिजन में यहाँ के जो लोग थे बहुत ही अच्छी ज़िंदगी जी रहे थे। मतलब उनसे कम तो वो कहीं भी नहीं थे, उनसे ज़्यादा ही थे। To the standard of the ruling class in the Islamic world in the western and the Central Asia. ठीक है, अगर हम कंपेयर करते हैं इस्लामिक वर्ल्ड, इधर ये हमारा इंडिया हो गया और इधर ये पूरा जो वेस्टर्न वर्ल्ड हो गया, तो ये बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रहे थे जो, जो यहाँ पर इंडिया में रह रहे थे। Okay, while Europe was still trying to overcome its backwardness and the opulence and the wealth of the ruling class in the Islamic world were dazzling and set a standard which the ruling class in every country tried to emulate. यहाँ पर जो यूरोप था, यू, जो यूरोप था वो अभी भी कहीं ना कहीं अपनी जो पावर थी, ठीक है, अपनी जो बैकवर्डनेस थी उसको रिकवर करने की कोशिश कर रहा था, बहुत अच्छी बनाने की कोशिश कर रहा था वेल्थ का यूज़ करके। और जो इस्लामिक वर्ल्ड था वो उस समय बहुत ही डेजलिंग, मतलब हम ये कहेंगे इनका, इनका जो एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग था, जो उनकी मॉन्यूमेंट्स वगैरह थी, बहुत ही अच्छे से ये लोग बनवाते थे, जिससे कि इनका एक रुतबा रहे कि ये लोग वाकई में ही कितने वेल्दी हैं, और उस चीज़ को हमेशा इंप्रूव करने की ये लोग कोशिश करते रहते थे जो वेस्टर्न साइड में थे। Like the Hindu rulers, almost every sultan in India built his own palace. तो जब ये लोग इंडिया में आते हैं तो इंडिया में भी ये क्या देखते हैं कि जो हिंदू रूलर्स हैं उनके अपने बहुत बड़े-बड़े पैलेस होते हैं, महल होते हैं। तो यहाँ ये भी क्या सोचते हैं कि हम भी भारत में अगर हम रूल कर रहे हैं तो हम भी क्या बनाएंगे, अपने पैलेस बनाएंगे। Balban had a dazzling court which was designed to impress and strike a sense of awe in the heart of the visitors. जो बलबन था उसका जो कोर्ट था वो इतना शानदार था कि मतलब जो उसे एक बार देखता था वो देखता रह जाता था। दूर दूर से जो विजिटर्स थे वो यहाँ पर आते थे इसके कोर्ट को देखने के लिए। अलाउद्दीन खिलजी और जो उसके सक्सेसर थे वो भी सेम इसी ट्रेडिशन को बाद में फॉलो करते हैं। वो भी यही चाहते हैं कि उनका जो कोर्ट है, ठीक है ना, उनकी जो लोग, आ, उनके कोर्ट वगैरह की काफ़ी तारीफ़ करें, ठीक है, वो भी इतना आलिशान उसको बना दें।
The palace of Muhammad Tughlaq has been described by Ibn Battuta. Ibn Battuta हम सबको पता है जो मोरक्को का ट्रैवलर था वो जब भारत में आता है यहाँ पर तो मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे आता है और वो काफ़ी सारे जो रूलर्स हैं उनके अंडर वो रहकर भी जाता है। तो यहाँ पर वो काफ़ी अच्छे से उनके पैलेस वगैरह के बारे में बताता है कि जो, अ, म-, मोहम्मद बिन तुगलक का जो पैलेस था उसमें अंदर जाने से पहले आपको तीन जो गेट थे बड़े-बड़े उनको क्रॉस करना पड़ता था, जिसमें बाहर पहरेदार खड़े होते थे, और फिर बाद में एक बड़ा सा हॉल आता था जिसमें बहुत सारे पिलर लगे थे, थाउजेंड्स ऑफ पिलर थे। अब आप खुद सोच सकते हो कि जिस हॉल में थाउजेंड्स पिलर लगे हुए हैं वो कितना बड़ा होगा। और ये सब किसके बने होते थे? ये वुडन पिलर्स होते थे, ठीक है। और इनको बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही महंगे महंगे सामान से इनको बहुत ही अच्छे से ड-, अ, सजाया जाता था, ठीक है, फर्निश किया जाता था। जैसे कि आजकल होता है, हर किसी का अपना घर होता है, ठीक है, बड़ा हो चाहे छोटा हो, लेकिन हर कोई क्या कोशिश करता है कि उसको अच्छे से सजा के रखे, अच्छे अच्छे सीनरी वगैरह लगाएँ और अच्छे कर्टेन्स लगाएँ, ठीक है, कारपेट डालें उसमें। तो वैसे ही उस समय अपनी जो कोर्ट्स वगैरह थे, अपने जो पैलेस थे, वो उनको डेकोरेट करके रखते थे। ओके, तो ये वो जगह होती थी जो पब्लिक कोर्ट था। ये मैं अभी जो आपको बता रही हूँ वुडन पिलर वगैरह, ये पब्लिक कोर्ट था। Muhammad Tughlaq use two robes of honour, one in the cold and other in the hot season. जो मोहम्मद बिन तुगलक था, ये अपने जो ये ऑनर में लोगों को जब ये ऑनर करता था तो उनको दो रोप्स उनको रखता था इनको प्रेजेंट में देने के लिए। ये रोप्स क्या आते हैं, जैसे कि कंधे पे डालने वाला जो कपड़ा होता है ना, वो एक तो होता था कोल्ड और एक होता था हॉट सीजन के लिए, ठीक है। दो सीजन के हिसाब से ये गिफ्ट किया करता था अपने Nobles को। It being estimated that he presented 2 lakhs robes every year. ऐसा कहा गया है कि कम से कम 2 लाख जो रोब्स थे वो हर साल ये प्रेजेंट में दिया करता था, ठीक है। और ये जितने भी जो रोब्स वगैरह ये सारे कहाँ पर बनते थे? सब रॉयल गाइडेंस के अंदर बनते थे। जो रॉयल वर्कशॉप होती थी वही लोग बनाते थे, जिससे कि एक बहुत ही फाइन क्वालिटी के साथ इनको तैयार किया जाए, ठीक है। इनको इम्पोर्ट भी किया जाता था, इनका जो जिससे ये बनते थे, जिस सामान से ये बनते थे, वो सामान अलग-अलग जगह से मंगवाया जाता था। काफ़ी कॉस्टली ये होता था जिसको यूज़ किया जाता था, क्योंकि सब डालने वाले कौन है? सब शाही, ठीक है ना। जो शाही लोग हैं उनको तो हर चीज़ बहुत अच्छी वाली चाहिए, और इसकी जो को-, जो कॉस्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा होती थी। Numerous gift used to bestowed on the nobles and other on festive occasions such as the Sultan's birthday, the, uh, Navroz and the annual coronation day. तो ये जितने भी खास खास त्यौहार है ना, ये नवरोज़ है, ये पर्शियन न्यू ईयर होता है, और सुल्तान का अगर कोई जन्मदिन वगैरह आ गया या कोई भी फेस्टिव ओकेजन ऐसा आ गया है तो उस टाइम पे ये महंगे महंगे जो कपड़े हैं ये बनवाए जाते थे। रॉयल कारखाना होता था जहाँ पर सुल्तान से जुड़ी हुई उसकी ज़रूरत की चीज़ों को बनाया जाता था, ठीक है। The manufactured costly article made of silk, ये जितनी भी जो चीज़ें बनी होती थी ये मोस्ट, मोस्टली ये बहुत ही महंगी महंगी सामान की बनी होती थी, जैसे कि सिल्क हो गया, गोल्ड, सिल्वर वेयर, इन सब का इस्तेमाल करके फिर कुछ अच्छा बनाया जाता था। And there were also stores of choice and rare goods, ठीक है। और ये जो सामान का इन सब का अलग से कोई स्टोर वगैरह लगता था, ठीक है। And the superintendent of the store were instructed by Firoz Tughlaq to buy finely finished article wherever and whatever price they were available, ठीक है। और जो स्टोर पे जो ये बताया फिरोज, जो फिरोज तुगलक था, ठीक है, इ-, इसको अगर कुछ भी चाहिए या किसी भी सुल्तानों को चाहिए तो बिल्कुल मुंह मांगी कीमत पे ये उनसे उनके वो आर्टिकल्स खरीद लिया करते थे।
It is said that on occasion a single pair of shoes for Sultan cost 70,000 टंका। इसे बता रखा है कि जो सुल्तान के शूज़ होते थे, सिंगल पेयर शूज़ जो वो किसी फंक्शन वगैरह पर पहनता था, उसकी जो कॉस्ट थी वही 70,000 टंकाज होती थी। आप देख रहे हो कितनी आलीशान ज़िंदगी जी रहे हैं ये लोग। Most of the article of royal use were worked in a gold and silver embroidery and jewels and the store also cater to the women in the harem. ठीक है, और जो हरम क्या होता था, जहाँ पर ये सुल्तान है इनकी वाइफ रहती थी, या जहाँ से भी ये, अ, कुछ भी जीत कर आते थे तो बहुत सारे जो वुमेन्स वगैरह होते थे उनको ये अपने साथ ले आते थे, तो वो सारे इनके हरम में ही रहती थी। तो यहाँ पर इनको भी जो ज़रूरत पड़ती थी तो इनके यहाँ पर भी हरम में क्या होते थे, स्टोर्स होते थे कि जिससे कि वो अपने ज़रूरत की सामान उस हरम से ही खरीद सके। Almost every sultan had a harem. ज़्यादातर सभी जो सुल्तान थे उनके हरम होते थे जिसमें उनकी क्वींस रहती थी और बहुत सारी उनके जो स्लेव्स वगैरह थे जो वो दूसरी कंट्रीज से लेकर आते थे वो रहती थी। ठीक है, और इसमें बहुत सारे उनकी सर्वेंट्स होते थे, slaves, man, women were employed to safeguard them. और उनको लुक आफ्टर करने के लिए वहाँ पर जो गार्ड वगैरह है उनको भी बैठाया जाता था। ठीक है, और बहुत सारे लोगों को वहाँ पर काम भी दिया जाता था जो वहाँ से वो स्लेव्स बना के लेकर आ रहे हैं। ठीक है, All the women relation of the Sultan including his mother, aunt etcetera also lived in harem. ना केवल सिर्फ वहाँ से जो बाहर से जो लोग, अ, औरतों को पकड़ के लाया जा रहा है सिर्फ वही उस हरम में रहते थे, बल्कि सुल्तान से जुड़ी हुई हर महिला, ठीक है, चाहे उसकी आंटी है, उसकी मदर है, उसकी बहन है, कोई भी है, वो सारी कहाँ पे रहती थी, हरम में। मतलब एक अलग से एरिया बना दिया जाता था कि ये यहाँ पर कौन रहेंगी, सिर्फ जो महिलाएं हैं वो रहेंगी। Separate accommodation has to be provided to each of them. और उस हरम में हर किसी का अपना एक पर्सनल रूम होता था। ठीक है, The nobles tried to ape the Sultan in ostentatious living and they had magnificent palaces to live in. They used costly articles of apparel and were surrounded by a large number of servants, slaves and retainers. ठीक है, तो यहाँ पर जो Nobles, अ, जो सुल्तान थी, सुल्तान की जो पैलेस वगैरह थे उसमें हर चीज़ बहुत कीमती होती थी और उसकी ज़रूरत से जुड़ा हुआ हर सामान वहाँ पर होता था, चाहे कोई सामान है, चाहे उसका स्लेव है, चाहे सर्वेंट है, है ना, हर कोई उसके लिए तैयार होता था। They viewed with each other in holding lavish feast and festival. However, some of the nobles also patronized men of arts and letter. Okay, अब आगे देखते हैं यहाँ पर। Alauddin sternly repressed the noble, but the osti-, uh, ostentatious mode of life revived under his successor. Alauddin ऐसा एम्पायर आया था कि जिसने, uh, बहुत सारे जो शौक थे, मतलब जो उसको फिजूल के लगते थे कि सिर्फ यहाँ पर पैसा खर्च हो रहा है, ये इतनी आलीशान ज़िंदगी का भी कोई फ़ायदा नहीं है जिसमें इतना पैसा खर्च हो जाए, तो उसने ये चीज़ें बंद कर दी थी Nobles के लिए। लेकिन बाद में जब अलाउद्दीन के सक्सेसर आएंगे, उनके टाइम में ये जो ऐशो आराम थे फिर से क्या हो जाता है, रिवाइव हो जाता है, फिर से पूरे ऐशो आराम होने लगता है Nobles वगैरह के। ओके, जब नोबिलिटी आती है तुगलक के अंडर तो उस टाइम पे होता क्या है, बहुत ही ज़्यादा एक रैपिड एक्सपेंशन होता है एम्पायर के अंदर। जैसे मैंने आपको बताया पूरा साउथ तक जो एम्पायर होता है उसको ये ऑक्यूपाई कर लेते हैं। लार्ज सैलरीज बढ़ जाती है, अलाउंस बढ़ जाते हैं, भाई इतना सारा एरिया आपने ऑक्यूपाई कर रखा है तो उस एरिया को चलाने वाले लोगों के लिए भी तो आपको कुछ ना कुछ देना पड़ेगा। तो मोहम्मद तुगलक के टाइम पे खर्चे बढ़ जाते हैं। We are told that this wazir enjoyed an income as large as that of the province of the Iraq. इस समय जो वजीर था उसकी इनकम इतनी अच्छी खासी थी जितनी कि इराक में रहने, जो इराक में प्रोविंस थी ना, वहाँ पर रहने वाले रूलर की थी। ठीक है, यहाँ भारत में रहने वाला वजीर उतना कमा रहा था जितना वहाँ पर रहने वाला इराक में जो प्रोविंस में रूलर कमा रहा था।
The other leading ministers got twenty thousand to forty thousand tankas a year. और जो दूसरे मिनिस्टर्स थे उनकी भी सैलरी काफ़ी अच्छी होती थी, बीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार टंकास तक उनको दिए जाते थे पूरे साल में। चीफ सदर गेटिंग सिक्सटी थाउजेंड टंका, ठीक है, जो चीफ सदर थे उनको सिक्सटी थाउजेंड टंकास उनको मिलते थे साल में। तो मतलब हर किसी की सैलरी बहुत अच्छी थी। Khan Jahan the wazir of Firoz Shah Tughlaq use to get fifteen lakh. तो मतलब जो फिरोज शाह तुगलक का जो ये वज़ीर था, ठीक है, खाने जहान, इसको पंद्रह लाख मिलते थे। आप खुद सोचते हो पंद्रह लाख तो आज भी बहुत है, और उस टाइम तो कितने ही ज़्यादा होते होंगे ये, ठीक है। और his sons and son in law who were numerous got separate allowance. और जो इनके अपने खुद के बेटे वगैरह होते थे उनको अलग से अलाउंस दिया करते थे, जो जागीर वगैरह होती थी। During the Tughlaq period a number of nobles were able to acquire large fortune. Tughlaq period के टाइम पे जो Nobles थे उनकी बड़ी मौज रही है, ठीक है, बड़ा ही अच्छे तरीके से उन्होंने अपने जीवन को जिया है। Bashir who was Firoz Ariz Mamlik left thirteen crore as a death. जो बशीर था, ये फिरोज, जो फिरोज था अरीज़ मामलिक, ठीक है, जो सेनापति वाला काम होता है आर्मी को चलाने वाला, वो काम करता था ये बशीर। और इसकी डेथ के बाद ये तेरह करोड़ रुपए छोड़ के गया था, ठीक है। तो अब ये जो बशीर था, वैसे तो ये ओरिजिनली स्लेव था किसका, फिरोज़ का, ठीक है ना। फिरोज़ ने इसको अपना सेनापति बना दिया, वरना तो ये क्या था, इसका स्लेव था। तो इसीलिए फिरोज़ ने क्या कहा कि अब इसके बाद जो उसकी वेल्थ होगी वो ज़्यादा किसकी होगी, वो मेरी होगी, ठीक है। तो इसने बशीर के बेटों को भी ऐसा नहीं कुछ नहीं दिया, ब-, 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 जो बशीर के जो बेटे थे उनको भी कुछ पार्ट दिया, लेकिन ज़्यादा इसने किसके पास रख लिया, अपने पास रख लिया कि था तो मेरा स्लेव ही। This may regarded more and more less an exception. The property of noble was generally safe and was allowed to pass on to his son. वैसे तो ऐसे ज़्यादातर होता नहीं था, जिसकी भी प्रॉपर्टी होती थी वो ट्रांसफर होकर उसके बेटों के पास चली जाती थी, ठीक है, ना कि उसके मालिक के पास। लेकिन यहाँ ऐसा हुआ क्योंकि इसके पास एक बहुत ही बड़ी लार्ज अमाउंट मिली थी, पंद्रह करोड़ बहुत होते हैं, तो फिरोज शाह तुगलक को लगा कि इतना ये लेके क्या करेंगे, इसमें से आधा मैं हड़प लेता हूँ, ठीक है। It was this section which brought lands on which they built garden, orchard, markets, and the Sultan and his noble took keen interest in improving the qualities of fruit in India. ठीक है, जो सुल्तान थे और उनके जो Nobles थे वो दूसरी चीज़ों पर भी काम करते थे, जैसे मैंने कहा फ्रूट्स की क्वालिटी वगैरह पे, जैसे मेलन हो गया, ग्रेप्स हो गया। Firoz Tughlaq is said to have built twelve hundred orchards in the neighbourhood of Delhi. ठीक है, तो बाग बगीचे लगाने का भी बड़ा शौक रहा है इनको, और दिल्ली के आसपास इन्होंने ट्वेल्व हंड्रेड इन्होंने इतने बाग बगीचे लगाए हैं। In this way a new type of landed gentry began to develop. ठीक है, इस तरह से ज़मीन को किस तरह से यूज़ करना है बाग बगीचों के लिए, एक नई चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं दिल्ली के आसपास। And the breakup of the Delhi Sultanate toward the beginning of the fifteen century halted this trend. ठीक है, और उसके बाद काफ़ी लंबे टाइम तक जब दिल्ली में के बीच में दिल्ली का जो सल्तनत है उसका ब्रेकडाउन भी होने लगता है, फिर भी जो ये चीज़ें हैं चलती रहती हैं। होता है ना कोई चीज़ ट्रेंड में आ जाती है और बाग बगीचे तो सभी को अच्छे लगते हैं, तो इसलिए ये चीज़ें, अ, जब Delhi Sultanate का ब्रेकडाउन होने लगता है उसके बाद भी अच्छे से चलती हैं। ओके, तो ये था हमारा ये वाला टॉपिक, ठीक है, जो हमारा ख़त्म हो गया, जिसमें हमने देखा सुल्तान और Nobles के बारे में कि दोनों के बीच का उनका जो लाइफ स्टाइल था वो कैसा था। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा यहाँ पर town life, slaves, artisan और अदर, जो बाकी जो लोग थे टाउन में रहने वाले उनकी लाइफ कैसी थी, तो इसे हम कवर करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। इस लेक्चर के लिए इतना ही। अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और ऐसी और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.